चाइनीज़ मैस्टिफ, वो देखने में तो बड़ा लगेगा, उसका कोट भी बड़ा लगेगा, लेकिन वो हिमालय में एक रात और एक दिन भी नहीं रह सकता है।
इस लाइन को बचा लीजिए क्योंकि ये विलुप्त होने की कगार पे आ गई है।
दोस्तों this video is sponsored by Zap kennel wash A to Z parvo killer, और इसने हमारे नेपाल का टूर पूरा स्पॉन्सर किया है और ये भैया को हम दे रहे हैं गिफ्ट। और भैया हैं नेपाल के एक सबसे टॉप के ब्रीडर। अगर किसी ने भोटी कुकुर को, मतलब यहाँ पर भोटी कुकर कहते हैं जिसको मैं भूतिया कहता हूँ या बोटिया कहता हूँ, अगर वो प्रिजर्वेशन कर रहे हैं तो भैया का नाम सबसे ऊपर आएगा। भैया अपने बारे में सबसे पहले बताइए।
आ, नमस्कार, नमस्ते, वेलकम टू नेपाल। कार्तिक भैया और मोंटी भैया, आपने ये नेपाल का ये जो कवरेज किया है उसके लिए हम धन्यवाद देना चाहते हैं। तो हम, मेरा नाम आशीष मोक्तान लामा है और मैं पेशा से चार्टर अकाउंटेंट हूँ और ये डॉग है ना, ये तो मेरा पैशन है। भोटिया कुकुर के बचपन से हमारे पास हुआ था। ये लोकल ब्रीड है नेपाल का, one and only local breed है। ये हिमालय रेंज में पाता था और पहाड़ियों में भी पाता था। हम जब बचपन में थे तो वहाँ यहाँ पर भोटिया कुकुर बहुत होता था, ठीक है। लेकिन अब समय 20 साल 30 साल बाद क्या हुआ, जो नोमैडिक माउंटेन रीजन्स में है ये bhote kukur कम हो गया। हम सिर्फ ये bhote kukur का प्रिजर्वेशन में लग रहे हैं और ये bhote kukur बहुत स्पेशल ब्रीड है। ये हमारा नेटिव ब्रीड है। ये विभिन्न देशों में हिमालय रीजन में पाता है। ये मंगोलिया, टिबेट, इंडिया, भूटान, पाकिस्तान देशों में भी मिलते हैं। इसका हिस्ट्री हमारे साथ जुड़ा हुआ है क्योंकि हम नेपाल में क्या हुआ है, आधे पॉपुलेशन टिबेट और मंगोलिया से और आधे इंडिया से और से आया हुआ है। जो आधे पॉपुलेशन आया हुआ था वो भेड़ बकरे नोमैडिक्स थे और नोमैडिक के लिए भेड़ बकरे पालने के लिए ये bhote kukur बहुत ज़रूरी था। उसके बगैर वो भेड़ बकरे नहीं कर सकते थे क्योंकि वहाँ पर हिमालय रीजन में भेड़, तेंदुए, भालू और लोमड़ी, वुल्फ, ये सारे के सारे प्रीडेटर के वजह से bhote kukur बहुत इम्पोर्टेंट था गार्डिंग के लिए। और क्या हुआ था, वो जो माउंटेन रीजन है वो बहुत आइसोलेशन में था। वहाँ पर चोरी डकैती भी लग, लगते थे, डाकू भी होते थे। उसके प्रोटेक्शन के लिए भी ये bhote kukur इम्पोर्टेंट थे। प्राचीन काल में हमारे क्या हो, होता था, एक घर में 2 से 3 कुत्ते जरूर होता था क्योंकि उस वक्त पुलिस आर्मी कुछ भी नहीं थे नेपाल में, ठीक है, उस समय में तो बहुत ज़रूरी था। लेकिन क्या हुआ, अब नोमैडिक जो कल्चर है नेपाल का वो डिक्रीज हो गया है, वो ख़त्म हो गया है। तो ये bhote kukur भी पालना बहुत कम हो गया और इसका पॉपुलेशन भी बहुत कम हो गया है। क्या कर रहे हैं हम, हमारा पैशन था ये bhote kukur को वो प्रिजर्वेशन करना स्टार्ट कर दिया। मुझे कैसा स्ट्राइक हो गया है कि मैं एक बार bhote kukur, हमारा इनाम पूर्वी नेपाल में संदकपुर रीजन है, वहाँ पर bhote kukur बहुत फेमस था, बड़ा सा बड़ा सा bhote kukur मिलता था उस समय। तो मैं bhote kukur में पालना चाहता था। वो उस समय मैंने एक मेरा दोस्त को कॉल किया कि मुझे bhote kukur चाहिए उस रीजन से। वो दोस्त को बहुत डिफ़िकल्ट हो गया है bhote kukur आने के लिए। उसका, उसने मुझे एक पपी भेज दिया ढूँढने के, महीनों ढूँढने के बाद, और एक पपी आ गया था। तो मुझे स्ट्राइक हो गया है उसी समय कि bhote kukur का पॉपुलेशन बहुत कम हो गया, तो इसमें कुछ काम करना है। और क्या हुआ, मैं इंटरनेशनल ग्रुप, मेरे दोस्त है सान्य रुतला जर्मन का और फैजान है पाकिस्तान का, हम जुड़ गए इंटरनेशनल टिबेटन मैस्टिफ ग्रुप में। तीन लोगों ने नेपाल में एक फेसबुक में bhote kukur ब्रीड का फेसबुक ग्रुप क्रिएट किया। उस ग्रुप में पंद्रह हज़ार लोग मेंबर्स है अभी। तो ये ग्रुप भी बहुत इम्पोर्टेंट हो गया है ये bhote kukur का प्रमोशन करने के लिए। और हमने क्या किया, हमने केनल भी इस्टेब्लिश किया। केनल सिर्फ हमारा नॉन प्रॉफिट मोटिव के लिए रजिस्टर्ड है। और क्या हुआ, हमने वो केनल को प्रिजर्वेशन के लिए कर दिया। तो हम क्या कर रहे हैं, दस से पंद्रह कुत्ते हिमालय पे प्योर ब्रीड कलेक्ट कर रहे हैं और उसका ब्रीडिंग कर रहे हैं। और हमारा मकसद क्या है, वो जो पपी है वो पपी को नोमैडिक रीजन में रिटर्न करना है और ये घर घर में पालना है। क्योंकि यहाँ पर क्या हो गया शहर में, Labrador, pug, retriever, west German shepherd वे ब्रीड है। प्राचीन काल में तो ये ब्रीड नहीं था ना, ये सारे की सारी फॉरेन ब्रीड है। और ये ब्रीड ने रिप्लेस किया हुआ है हमारा असली लोकल नेटिव ब्रीड को। तो क्या कर रहे हैं, हमारा मकसद वो ब्रीड को रिप्लेस कर कर ये bhote kukur घर घर में पालना है। क्योंकि ये इसका खासियत बहुत है लोकल में, क्योंकि ये लोकल ब्रीड है, ज़बरदस्त ये गार्ड करता है और इसका नेचर भी हमारे साथ मिलजुलते हैं, क्योंकि ये हमारा ब्रीड है, हमारा डॉग है, डरता नहीं है ये डॉग, गार्डिंग के लिए बहुत अच्छा है। ये बहुत इंटेलिजेंट ब्रीड है। गोल्डन रिट्रीवर लैब जैसा आपके पीछे पीछे नहीं लगेगा, ये बहुत इंडिपेंडेंट ब्रीड है। देख रहे हैं ये इधर बस बैठ रहा है, इसका मतलब नहीं है हमारे पास। ये, ये, यदि ये गोल्डन रिट्रीवर होता तो ये खेल के खेल के खेल के आपको थका देंगे। ये अपने आप ये इंडिपेंडेंट थिंकर है, तो ये यहीं पर बैठेंगे। और यदि ये यहाँ पर खतरा है, आप मुझे आक्रमण करें तो ये रिएक्ट करेंगे ज़रूर। ये ब्रीड में ऐसा है, रॉटवीलर और अदर ब्रीड में ऐसा नहीं है। वो भौंकते हैं, वो डर दिखाते हैं, लेकिन वो इंटेलिजेंट उतना नहीं है। तो ये हाँप सकता है कि क्या डेंजर है, ठीक है, क्या रिस्क है, ये हाँप सकता है। और ये ब्रीड का लोकल नेम डिफरेंट डिफरेंट है। इंडिया में बकरवाल कहते हैं, भुटिया कहते हैं, गड्डी कहते हैं। हमारे लोग हमारे एरिया में ये bhote kukur कहते हैं। और टिबेट में दोखी कहते हैं और मंगोलिया में मंगोलियन बंकर कहता है। और इसका नाम वेस्टर्न वर्ल्ड में टिबेटन मैस्टिफ है। टिबेटन मैस्टिफ क्यों है? क्योंकि जब वेस्टर्नर्स टिबेट एरिया में आया था, उसने बड़ी बड़ी डॉग देखा हुआ था और बड़ी डॉग को वो मैस्टिफ ही कहते थे, तो उसका नाम टिबेटन मैस्टिफ हो गया। और टिबेटन मैस्टिफ का स्टैब्लिशमेंट भी फाउंडेशन डॉग जो है ना, वो नेपाल, इंडिया और भूटान से ही हुआ था। बहुत सारे डॉग यहाँ से गया था। उन्नीस अठारह सौ तेरह सौ साल से उन्नीस सौ दो हज़ार साल तक गया हुआ था। उसी डॉग से स्टैब्लिश हुआ है टिबेटन मैस्टिफ वेस्टर्न वर्ल्ड में। यहाँ का सबसे फेमस डॉग कालू है। कालू जुमला से गया हुआ था। वो आन रोहर जो फेमस ब्रीडर है अमेरिका में, वो कालू का लाइन से फाउंडेशन स्टार्ट किया हुआ था टिबेटन मैस्टिफ का। और दूसरा मिस्टर जे सिंह का है, जे सिंह का टुबो है, टुबो जर्मन में गया था और वो टुबो ने वर्ल्ड डॉग शो में फर्स्ट आया था उस समय। ये ये, ये डॉग का ब्लड लाइन अभी भी आपको मिल सकता है। ब्लड लाइन ट्रेस करें तो अभी भी टिबेटन मैस्टिफ जो ऑथेंटिक है उसमें आप मिल सकता है। अभी प्रॉब्लम क्या आ गया है, जो चाइनीज़ लोग है वो चाइनीज़ में चाइनीज़ कैनल ने क्या किया, ये भोटिया डॉग को मिक्सिंग किया, ठीक है, मिक्सिंग डिफरेंट डिफरेंट ब्रीड से, चाउ चाउ से किया हुआ था, स्पेनिश मैस्टिफ से किया हुआ था, ग्रेट डेन से किया हुआ था, डिफरेंट डिफरेंट ब्रीड के साथ किया था। और वो चाउ चाउ वो जो मिक्स ब्रीड है चाइनीज़ मैस्टिफ, वो देखने में तो बड़ा लगेगा, उसका कोट भी बड़ा लगेगा, लेकिन वो हिमालय में एक रात और एक दिन भी नहीं रह सकता है, क्योंकि वो अच्छे से हिंड भी नहीं सकता है। वहाँ गार्ड कैसे करेगा? और उसका कोट बड़ा दिखेगा, लेकिन वो वेदर प्रूफ असली कोट नहीं है। वो वेदर में आइस में तो ठंड ही से मर जाएगा, ठीक है। ये डॉग का जो कोट है ये डबल कोट है, ये माइनस ट्वेंटी माइनस थर्टी डिग्री तक ये आराम से रह रहता है। इसको घर में रहना भी नहीं चाहिए, ये घर में भी नहीं रहेगा ये। ये भेड़ बकरे के साथ ट्वेंटी फोर आवर रहेगा। पानी पड़ रहा है, स्नो पड़ रहा है, बर्फ़ पड़ रहा है, इसको असर नहीं करेगा, ये गार्ड करेगा, वहाँ गार्ड करेगा हमेशा। तो ये है असली bhote kukur का पहचान। हमारा मैसेज क्या है, इस डॉग को सारे के सारे हिंदुस्तान में है, इंडिया में है, नेपाल में है, ब्रीडर्स है, ओनर्स है, हमको ये प्रिजर्व करना है, इसको ये ये ब्रीड को आगे लगाना चाहिए, क्योंकि भारत के भी ये नेटिव ब्रीड है और भारत में भी समस्या सेम ही है। भारत में ब्रीडर्स नहीं है, इसका बहुत एक दो ब्रीडर्स है, उसके बाद नहीं है, सारे के सारे डिफरेंट ब्रीड में लग रहे हैं। तो मेरा मैसेज क्या है भारत के लिए, इसको प्रिजर्वेशन कीजिए, ये आपका संपत्ति है, तो इसका इम्पोर्टेंस बुझिए और घर घर में पालिए इसको ज़रूर। धन्यवाद।
दोस्तों ये है आशीष भैया जो नेपाल में प्रिजर्वेशन का काम कर रहे हैं और इनके छः सात कैनल अलग अलग मैंने देखे हैं, वो कवर भी किए हैं। सच में कह रहा हूँ भैया बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, क्योंकि ये हमारी संपत्ति है, बुजुर्गों ने दिए हुए संपत्ति है। एक डॉग का क्या मतलब होता था वो नेपाल में मैंने सीखा। इसके बाद शेफर्ड लोगों के पास मैं जा रहा हूँ, यहाँ से शुरुआत करता हूँ। आशीष भैया एक प्रिजर्वेशन पर लगे हैं, लेकिन इस लाइन को हमें वर्ल्ड फेमस करना है। तो मेरा इंडिया के अनुरोध है ब्रीडर से, अगर अभी प्रिजर्वेशन करोगे तो ये बचेगा, नहीं तो ये खत्म हो जाएगा ब्रीड। Thank you, मिलते हैं किसी और वीडियो में।